देश में शांती और व्यवस्था कायाम बनाय रखने का जिम्मा पुलिस का होता है। थे खाकी वर्दी में नजराती है उसका वर्दी का रंग खाकी ही क्यों होता है। और पैन शामिल है। इस के लावा, पी कैप, चमरे की बिल्ट और काले जूते भी इसका हिस्सा है। साथी पंचाब पुलिस में पक का इस्तिमाल भी किया जाता है। कहीं टोपियां भी लगाई जाती है। सन 1893 में इंग्लेंड में खास एक जाम कराए गए। इसमें अफसरों को प्रोबेशन प्रियाड पर रखा गया था। फिर 1907 में अंग्रेज सरकारद्वारा भारतिये पुलिस का गच्छन किया था। इसी में चुने गए टॉप्टन कैंडिडेट सेंड इंपिरियल पुलिस का हिस्साब बने। जिसे आजादी के बाद सन 1948 में बदला गया। पुलिस की वर्दी का रंग खाकी इसलिए रखा गया क्योंकि इस पर धूल नहीं देखती। खाकी रंग की खोज भी अंग्रेजों ने ही की। उनकी सफेद वर्दी ज्यादा गंदी नजर आती थी। जिसके लिए कुछ ब्रिटिश सैनिक अपनी वर्दी अलग-अ अलग रंग से डाय करने लगे थे। तब अंग्रेजों ने खाक नाम की डाय का अविशकार किया। जिसे सन 1847 में सरहारी बर्नट लंसट डेन द्वारा ओफिशेल रूप से भारतिये पुलिस का हिस्सा बना दिया गया। खाकी से अलग-पोलकता पुलिस सिर्फ सफेद रं वर्दी का रंग खाकी ही है। जिसमें सफेद रंग की शर्ट और पैंट शामिल है। इसके अलवा काले रंग की बिल्ट जूते और नीले रंग की पी-कैपी इनकी वर्दी का हिस्सा हैं। 1720 में कोलकता की पुलिस को जनता और क्राइम की देखरेक के लिए बनाए गया था जो जमीनदारों के अंतर गदाती थी। काफी बाद इसमें बदलाव किये गए तब कमिशनर ओफ पुलिस भी अपॉइंट किये गए। इसलिए इस पुलिस फोर्स को कोलकता के इतिहास का हिस्सा माना जाता है। इसी कारण ना इस पुलिस फोर्स के नियम बदले गए हैं और ना ही ड्रेस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एवंग शेर जरूर करें आपको हमारा ये वीडियो किसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताए यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और देचस वीडियो देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें